यो फ्रेंड स्वागत है आपका अपनी चैनल आस क्लास में आज के इस वीडियो में मैट्रिक बोर्ड परिक्षा 2021 के लिए गणीत के काफी महत्पुर 20 अब्जेक्टी प्रशन हम आपको बताएंगे जो बोर्ड एक्जाम 2021 के लिए काफी महत्पुर रहेगा तो एक भी आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे तो आईए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रशने से पहला नंबर प्रशने की तीन ठीटा बुराबर 90 डिग्री हो तो साइन ठीटा कामान ग्याद करें काफी महत्पुर प्रशने ये बोर्ड एक्जाम 2021 के लिए यहाँ पे साइन ठीटा कामान निकालना है तो यहाँ पे आपको ठीटा कामान रखना पड़ेगा और इस ठीटा कामान कहां से आएगा तो यहाँ से आपको निकालना पड़ेगा तो सबसे पहले आपको ठीटा कामान निकालना है तो सबसे पहले यहाँ पे लिख दीजे तीन ठीटा ब यानि ठीटा बराबर कितना हो गया हमारा 30 डिगरी हो गया बस ये ठीटा का मान आपको क्या करना है यहाँ पर रख देना है तो यहाँ पर प्रश्ण हम सबसे पहले यहाँ लिख देते हैं ठीटा अब आपको पता होना चीये है कि साइन तीसडिगरी का मान कितना होता है एक बटता दो होता है याँ यहाँ पर ओप्सं क्या हो जाएगा यहाँ बिलकुली सई हो जाएगा तो उम्मीद करते हैं यह प्रश्ण आपको काफी अची तरीके से समझ में आया होगा समझ में आ रहा है तो प्लीज आप लोग वीडियो को सुरू से लेके अन तक जरूर देखिएगा आईए देखते हैं अगला प्रशने दो नमबर दो नमबर प्रशने यदि पांच साइन ए बुराबर आठ कॉस ए हो तो कॉट ए का मान निकाले यहां पर आपको कॉट ए का मान निकालना है तो सबसे पहले जो यह प्रशने दिया है सबसे पहले हम यहां पर लिखते हैं यहां पर दिया है पांच साइन ए बुराबर क्या दिया है 8 cos A अब यहाँ पर बोल रहा है कि cot A का मान निकाली है तो इधर देखिए sign इधर गुणा कर रहा है तो इधर आके क्या करेगा भाग करेगा तो इधर बच जाएगा हमारा 5 और उधर क्या हो जाएगा 8 cos A और बटा के नीचे क्या हो जाएगा तो cos A बटा sign इधर क्या हो जाता है तो इहाँ पर लिख देगे cot A अब यहाँ पर देखिए आपको cot A का मान निकालना है तो 8 इधर गुणा कर रहा है तो इधर आके क्या करेगा भाग करेगा यानि 5 बटा क्या हो जाएगा 8 बुराबर के उधर क्या बचेगा हमारा cot A बचेगा यानि cot A का मान कितना निकल गया 5 बटा 8 निकल गया यानि यहाँ पर D option क्या हो जाएगा यहाँ पर बिल्कुल ही सही हो जाएगा तो उमीद करते हैं यह भी प्रशना आपको काफी ची तरीके से समझ में आया होगा आईए देखते हैं अगला परशने आपे तीन नंबर तीन नंबर परशने देखिए काफी महत्पुड परशने है कि मूल बिंदू से बिंदू पी यहाँ पर तीन छे की बीच की दूरी निकाले काफी महत्पुड परशने है तो मूल बिंदू से दूरी का सुत्र क्या होता है तो under root यह होता है x square plus y square होता है अगर आपको नहीं पता है तो इसे आप लोग लिख दिलिख लिजिए और याद भी कर लिजेगा कि मूल बिंदू से बीच की दूरी क्या होता है तो x square plus क्या होता है y square under root में होता है इसे आपको याद रखना है तो यहाँ पर देखिए बिंदू है तो इसका पहला वाला क्या होगा x होगा और दूसरे वाला क्या होगा यहाँ पर y होगा बस इसमें आपको रख देना है तो X का मान कितना है 3 है तो यहाँ पर हो जाएगा 3 का square प्लस है तो प्लस Y का मान कितना है 6 है तो यहाँ पर हो जाएगा 6 का square अब यहाँ पर दिखें under root 3 का square कितना होगा 9 होगा और 6 का square कितना हो जाएगा 36 और यहाँ पर दिखें 9 में 36 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 45 ह हो जाएगा अंडरूट लेकिन यहाँ पर कोई option नहीं है तो 45 का क्या करना पड़ेगा आपको अभाजी गुणन खंड करना पड़ेगा तीन से कटाएंगे तो यह 15 बार में कटेगा फिर 3 से कितना बार में पांच बार में कटेगा तो यहाँ पर लिखेंगे अंडरूट तीन गुड़े तीन गुड़े अब यहाँ पर पांच हो जाएगा अब यहाँ पर दिखेंगे तीन का यहाँ पर जोड़ा लग रहा है तो तीन क्या हो जाएगा बाहर निकल जाएगा और पांच का यहाँ पर लग रहा है तो यह रूट के अंदर ही रह जाएगा तो यह क्या हो जाएगा हमारा 3 रूट 5 हो जाएगा यानि यहाँ पर D option क्या हो जाएगा यहाँ पर बिलकुल ही सही हो जाएगा तो उमीद करते हैं यह भी प्रशन आपको काफी अची तरीके से समझ में आया होगा आएगे देखते हैं अगला प्रशन आपे चार नंबर चार नंबर प्रशने की दो बिरितों के छेतरफलों का अनुपात क्या होगा यदि उनकी तरिज्याओं का अनुपात तो काफी महत्पुड प्रशन característ यह भी बोड एक्जाम 2021 के लिए यहाँ पे दिख UCR पशलों का अनुपात क्या होगा इसके लिए यहाँ पर त्रिज्याओं का अनुपात दे दिया है 2 अनुपात 3 तो बोल रहा है यहाँ पर 30 का अनुपात दिया है 2 अनुपात 3 तो बोल रहा है कि 6 तरफलों का अनुपात क्या होगा तो बस आपको क्या करना है कि square कर देना है इन दोनों का तो 2 का square कितना होगा 4 होगा और 3 का square कितना होगा 9 होगा तो इनके 6 तरफलों का अनुपात क्या होग यहाँ पे 4 अनुपात 9 होगा यानि यहाँ पे 2 उप्सन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिलकुली सही हो जाएगा काफी महतपुड महतपुड प्रशन है बोड एक्जाम 2021 के लिए तो एक भी प्रशन आप लोग इसकी मत कीजिएगा विडियो को प्लीज आप लोग शुरू से के अनुपų जरूर देखिएगा आईए देखते हैं अग्ला प्रशन 5 नंबर 5 नंबर प्रशने की एक ब्रित का परीमाप 44 सेंटिमिटर हो तो प्रित का च्छेतरफल ग्यात करें काफी महतपुड प्रशन है यहाँ पर आपको ब्रित का च्छेतरफल ग्यात करने है तो ब् बृत का यहाँ पर लिख देंगे बृत का परीमाप, यहाँ से सबसे पहले हम तरिजया निकालेंगे, बृत का परीमाप यहाँ पर दिखें कितना दिया है, 44 cm, तो यहाँ पर लिख देंगे 44 cm, और बृत का परीमाप का फर्मूला क्या होता है, तो 2 pi r होता है, 2 pi r बॉराबर कितना है हमारा 44 cm, अब यहाँ पर देखे 2, और πाई कमान कितना होता है, 22 बटा 7, और R कमान आपको निकालना है, तो R वैसे ही छोड़ दीजिए, और इधर कितना है, 44 cm, अभी से आपको क्या करना है, गुणा करना है, दो में 22 से गुणा करेंगे, तो यह हो जाएगा 44 बटा 7 और गुणे आर बुराबर कितना हो जाएगा इधर चुवाली सेंटिमेटर अब यहां पर देखिए गुणा कर रहे है तो उधर जागे क्या करेगा भाग करेगा भाग करने का अर्थ क्या हुआ कि जाकर उधर उलट जाएगा यानि नीचे वाला क्या हो जाएगा उपर चल ज जाएगा तो उमिद करते हैं यह वी प्रशना आपको काफी तरीकिये से समझ में आया होगा समझ में आ रहा है तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेके अंतक देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा आईए देखते हैं अगला प्रशने 6 नंबर 6 नंबर प्रशने की कॉस पाई भाई 3 का मान ग्याद करें काफी महतपुर प्रशने ये भी बोर्ड एक्जाम 2021 के लिए कि कॉस पाई भाई 3 का आपको क्या करना है मान निकालना है तो आपको अगर पाई भाई 3 कितने डिगरी को कहते हैं अगर आपको नहीं पता है तो πाई का मान कितना होता है 180 डिगरी और बट्टा के नीचे क्या है 3 है तो यहाँ पे कर लिजे 3 और इसे आपको क्या करना है कटाना है तो कटा लिजे तो यह कितना बार में कटेगा 6 बार में कटेगा यानि यहाँ पे हो गया 60 डिगरी यानि यहाँ पे देखे पाई भाई 3 3 का मतलब कितना हो गया अब आपको पता होना चीए कि cos 60 degree का मान कितना होता है तो cos 60 degree का मान कितना होता है 1 बटा 2 होता है यानि यहाँ पे option क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुली C हो जाएगा तो उमीद करते हैं यह भी प्रषण आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा आईए देखते हैं अगला प्रशने आपे 7 नमबर 7 नमबर भी प्रशने काफी महत्पुड है 7 नमबर प्रशने कि किसी गोले का बक्र पिष्टे 6 तरफल और आयतन बराबर है तो गोले की तरिजिया निकाले अगले का बक्र पिष्टे 6 तरफल बराबर है किसके तो आयतन के क्या है बराबर है तो गोले का बक्र पिष्टे 6 तरफल का फर्मूला क्या होता है तो यह होता है 4 पाई आर स्क्वेर यह किसके बराबर है गोले के आयतन के बराबर तो गोले का आयतन का फर्मूला क्या होता है तो 4 by 3 पाई आर क्या होता है क्यूब होता है यहाँ पर दिया है कि गोले का बकर प्रिष्टे छेतरफल तो यह हो गया बकर प्रिष्टे छेतरफल का फर्मूला और यहाँ पे बोल रहा है कि आयतन की ये क्या है बराबर है तो यहाँ पे लिग दिये आयतन का फर्मूला ये दोनों आपस में क्या है गोले का बक्र पिष्टे चेतरफल और आयतन दोनों आपस में क्या है बराबर है तो बोल रहा है कि तरिजय का मान आपको क्या करना है निक अब आपको R का मान निकालना है तो R में एक से गुणा होगा तो R हो जाएगा और 3 में एक से गुणा होगा तो R हो जाएगा और 3 में एक से गुणा होगा तो यहाँ पे 3 होगा यहाँ यहाँ पे 3 कितना निकलेगा तीन निकलेगा जो option number 1 क्या हो जाएगा यहाँ पे गोले का बक्र प्रिष्टेच रफल का फर्मूला और यहांपे लिख दिए गोले का आयतन का फर्मूला दोनों आपस में क्या है बराज़ multiplied है जब आप लुग बराज़ॹ किजिएगा तो यहांसे 4 से 4 कट जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा और यहाँ पे 2 R है and 3 R है तो 2 R से 2 R कट जाएगा सिर्फ 1 R बचेगा इधर सब कट गया तो कुछ भी नहीं बचा जहाँ पर कुछ भी नहीं होता है वहाँ पे 1 होता है बराबर है आठ नमबर प्रशने यदि समीकरण KX-5Y बुराबर 2 तथा 6X प्लस 2Y बुराबर 7 के केवल एक हल है तो K का मान निकाले जब एक हल होता है तो इसका समीकरण कैसा बनता है तो A1 बटा A2 बराबर नहीं क्या होता है B1 बटा B2 और तीसरा बराबर हो या नो हो उसे कोई मतलब नहीं है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको A1 का मान रखना है A2 का मान रखना है यहाँ पर B1 का मान रखना है तो यहाँ पर दिकिए A1 का मान कितना है तो यहाँ पर दिकिए पहला समीकरण है और यहाँ पर दूसरा समीकरण है तो पहले समीकरण में जो X में गुणा करता है वो A1 और जो Y में गुणा करता है वो B1 जिसमें XY कुछ भी नहीं होता है वो क्या होता है C1 दूसरे सेमिकरण में जो X में गुणा करेगो A2 जो Y में गुणा करेगो B2 और जिसमें XY कुछ भी नहीं होगा वो क्या होगा C2 बस इसमें आपको रखना है A1 का मान K है तो यहाँ पर रख दीजे K और A2 का मान यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 6 है तो यहाँ पर लिख दीजे 6 बराबर नहीं है तो बराबर नहीं B1 का मान कितना है माइनस 5 है तो माइनस 5 और यहाँ पर देखे B2 का मान कितना है तो दो इधर गुणा कर रहा है, तो इधर आके भाग करेगा, तो k बराबर नहीं कितना हो जाएगा, यहाँ पर माइनस 30 और बटा के नीचे क्या हो जाएगा, दो 2 से ये कटा दीजे, कितना बर में कटेगा 15 बर में, यानि k बराबर नहीं कितना हो जाएगा, हमारा 15 हो जाए तो आप लोग इसकीप मत किजिएगा, विडियो को सुरू से लेके अन तक आपको देखना है, आईए देखते हैं, अगला प्रशने आपे 9 नमबर, 9 नमबर प्रशने की कौट A निमनलीखित में से किस के बराबर हैं, यहाँ पर आपको बताना है कि कौट A इसमें से किस के बर कोट ठीटा किस के बराबर होता है, तो कोस ठीटा बटा, साइन ठीटा कि यह क्या होता है, बराबर होता है, और यहाँ पर एक प्रशने और देता है कि 10 ठीटा किस के बराबर होता है, तो यह हो जाता है, साइन ठीटा बटा, यहाँ पर कोस ठीटा कि यह क्या होता है, अब आपको दस्वापद निकालना है तो दस्वापद का फर्मूला क्या होता है ए प्लस यहां पर 9D होता है और यहां पर आपको ए कामान रखना है और यहां पर देख सकते हैं एक कामान यहां पर 3 दिया है और डी कामान यहां पर 2 दे दिया है बस आपको यहां पर रखना है A कामान कितना है 3 तो यहाँ पर रख दिए 3 और यहाँ पर 9 है तो 9 और D कामान कितना है 2 है तो यहाँ पर रख दिजिए 2 अब यहाँ पर देखे 3 प्लस यहाँ पर देखे 9 दूना कितना हो जाएगा 18 हो जाएगा तो उमीद करते हैं ये भी प्रशन आपको काफी अची तरीके से समझ में आया होगा और ये भी प्रशन बोर्ड एक्जाम 2021 के लिए काफी ही मात पुण है यहाँ पर देखिए A बुराबर 3 दिया था, D बुराबर 2 दिया था तो बोल रहा है कि A P का दस्वापद ग्याद करें तो दस्वापद का फर्मूला क्या होता है A प्लस 9D यहाँ पर आपको A का मान रखना है और यहाँ पर आपको D का मान रखना है यहाँ पर देखिए A का मान 3 है तो A के जगे पर 3 रख देना है प्लस है तो प्लस 9 है तो 9 और D के जगे पर आपको कितना रखना है दो रखना है तो यहाँ पर रख दिए 2 और सबसे पहले आपको यहाँ पर जोड़ना नहीं है सबसे पहले आपको क्या करना है गुणा करना है तो 9 दूनी कितना हो जाएगा यहाँ पर 18 और प्लस 3 है तो यह 5x q plus 2x minus 5 में बहुपत का घात कितना है तो यहाँ पर आपको बताना है कि इस बहुपत का घात कितना है तो चर का जो सबसे महत्तम घात होता है वही इस बहुपत का क्या होता है घात होता है तो चर क्या है यहाँ पर x है सभी में यहाँ पर क्या है चर एक्स है और एक्स का जो भी महत्तम घात यानि जो सबसे इसमें बड़ा घात होगा वही इस बहुपत का क्या होगा घात होगा तो यहाँ पे एक्स का घात एक है और यहाँ पे तीन है और यहाँ पे दो है और यहाँ पे चार है तो कौन सबसे जादा है तो यहाँ पे चर क यहां पे महत्तम घात यानी चार है यानी इस बहुपत का घात कितना है चार है यानी यहां पे सी उप्सन क्या हो जाएगा यहां पे बिल्कुली से हो जाएगा तो यह कौन सा बहुपत होगा तो यह चर घात बहुपत होगा और चतुर्थ घात बहुपत का यहां पे सुन्यको की संख्या कितना होता है तो चार होता है तो ये भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रशन बारा नंबर भी प्रशने काफी महत्पुड प्रशने बोड एक्जाम 2021 के लिए तो इसे पे अधारी तेक प्रशन आपको 2021 बोड एक्जाम में देखने को मिलेगा तो इसे आप लोग काफी अची तरीके से समझेगा अगर आपको समझ में आ गया है फिर भी आप लोग एक बार देखिएगा अगर आप लोग एक बार देख लीजेगा तो और ज्यादा यहाँ पे समझ में आएगा यहाँ पर देखे बारा नंबर प्रशने की दो स संह रखना है तो यहाँ पे हमिए 25 और दूसरी एसं है करना है निकालना है तो वहथी छोड़what दीजीए लेजिए लोसा कितना दी है तो पहले वाला लोसा है और दूसरा वाला यहाँ प्या है मौसायने लोसा यहाँ यहाँ तो यहाँ पर लिख दीजे 50 और मुशा कितना है 25 है तो यहाँ पर लिख दीजे 25 और आपको दूसरी संख्या निकालना है तो 25 इदर गुणा कर रहा है तो इधर आके क्या करेगा भाग करेगा यानि दूसरी संख्या बुराबर क्या हो जाएगा यहाँ पर 50 और गुड़े 25 और बट्टा के नीचे आजाएगा 25 तो 25 से 25 कट जाएगा यानि दूसरी संख्या बराबर कितना हो जाएगा हमारा 50 हो जाएगा जो option number 1 क्या हो जाएगा यहाँ पर बिल्कुल ही सही हो जाएगा तो यह भी प्रशना आपको काफी इची तरीके से समझ में आया होगा आएए द लोग बनाना सीख लीजें कि इसे कैसे बनाते हैं यहाँ पर दी के प्रशन है यदि बहुपत 4x square minus 4 plus 1 के सुन्यक alpha beta हो तो alpha into beta ग्याद करें तो यहाँ पर आपको alpha into beta निकालना है तो alpha into beta को क्या कहते हैं सुन्यकों का गुड़नफल कहते हैं और सुन्यकों का गुड़नफल क होता है बस यहाँ पर आपको c का मान रखना है a का मान रखना है तो यहाँ पर जो x square में गुड़ना करता है और जो केवल x में गुड़ना करता है वो b होता है और जिसमें x y कुछ भी नहीं होता है वो क्या होता है यहाँ पर c होता है तो c का मान यहाँ आप लोग देख सकत 4 है तो यहाँ पे हो जाएगा 4 याँ याँ पे alpha into beta कितना होगा एक बटा 4 होगा याँ याँ पे a option क्या हो जाएगा यहाँ पर बिलकुली से हो जाएगा एक प्रश्नी हे भी पूछता है कि सुन्यकों का योग व्यात किजे याँ अलफा फ्लस बीटा का मान आपको क्या करना है निकालना है तो अलफा प्लस बीटा का यहाँ पर फरमूला क्या होता है तो यह होता है यह भी पूछता है, यहां पे सुन्यकों का गुडनफल भी पूछ लेता है, और सुन्यकों का योग भी पूछ लेता है, तो दोनों ही आपको निकालना आने चाहिए, अगर आपको दोनों निकालने आता है, तो काफी अच्छी आपकी त्यारी है, और इसमें से एक प्रशन र तो माइनस B बटा A होता है, तो यहाँ पर आपको B कामान रखना है, A कामान रखना है, तो जो X स्क्वाइर में गुड़ा करेगो, A होगा, जो X में गुड़ा करेगो, वो B होगा, और जिसमें XY कुछ भी नहीं होगा, वो क्या होगा, यहाँ पर C होगा, तो यहाँ पर माइनस है, तो माइनस लिख दीजिए, B कामान यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, 7 है, तो यहाँ पर रख दीजिए 7, और A कामान कितना है, 1 है, तो यहाँ लिख दीजिए 1, तो माइनस 7 बटा 1 कितना होगा, माइनस साथ होगा यानि यहाँ पे ए उप्सन क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुली से हो जाएगा तो उमीद करते हैं यह भी प्रशन आपको काफी ची तरीके से समाज में आ गया होगा अगर इसी प्रशन में यहाँ पे एप्सन क्या होता है यहाँ पर दिया है C कामान 12 तो यहाँ पर रखदीजिए 12 और A कमान कितना है कुछ भी नहीं होता है तो उमीद करते हैं अगर आपको ऐसे बोर्ट परिक्षा में परशन मिलेगा तो आपसे बन जाएगा अगर बन जाएगा तो आप हमें comment करके बोलिए जी sir बन जाएगा हम यहाप आपको comment को देख रहे हैं तो जल्दी बोलिए जी sir बन जाएगा और यहाँ पर देखे 15 नमबर प्रशने 15 नमबर प्रशने की निमनलीकित में से कौन AP में नहीं है एक प्रशने यह भी पहचानने वाला आता है कि कौन AP में है कौन AP में नहीं है तो इसे आपको पहचानना आना चाहिए कि कौन AP में है कौन AP में नहीं है तो यहाँ पर 4 option दिया है तो जो भी AP में होगा तो उसका सारव अंतर क्या होगा बराबर आएगा यह आपको यहाँ पर याद रखना है सारों अंतर क्या होता है तो दो पदों का अंतर हमेशा क्या होना चाहिए बराबर होना चाहिए अगर वो AP में है तो तो यहाँ पर दिके 4 में से 2 घटाएंगे तो कितना बचेगा साथ में से 5 गटेगा, तो यह भी 2 बचेगा, 9 में से 7 गटेगा, तो यह भी 2 बचेगा, यानि यह भी AP में है, और यहाप देखें, 10 में से 6 गटेगा, तो कितना बचेगा, 4, 14 में से 10 गटेगा, तो कितना बचेगा, 4, तो यहाँ भी, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर स समान नहीं आ रहा है तो यह AP में नहीं है इसलिए यहाँ पर D option क्या हो जाएगा यहाँ बिल्कुली से हो जाएगा प्रश्ण पूछ रहा है कि कौन AP में नहीं है तो D वाला option क्या है यहाँ पर AP में नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि यहाँ पर D समान नहीं आ रहा है, बाकी इन तीनों में D यहाँ पर समान आ रहा है, लेकिन D वाले में यहाँ पर समान नहीं आ रहा है, तो उमीद करते हैं यह भी प्रशन आपको काफी इची तरीके से समझ में आया होगा, समझ में आ रहा है, तो प्लीज आप लोग वीडियो यहां पे प्रिट की बाहय बिंदू से बिरिट पर कितने असपर्स रेखा, घिचा जा सकती है, यहाँ पे पर छी यहाँ पर C-Option क्या हो जाएगा, यहां पर बिलकुली से हो जाएगा, एक परशनी ये भी देता है कि एक बृत है, और बृत के अंदर एक बिंदू है, तो इससे कितना असपर्ष रेखा खीचा जाय सकता है, तो यहाँ पे जब आप लोग खीचिएगा, तो ये क्या हो जाएगा, छेदा करेखा हो जाएगा तो इसे एक भी असपर्स रेखा नहीं खीचा जा सकता है तो इसे भी सांथ में आपको याद रखना और एक परशने ये भी देता है कि बिरित के अगर दो बाहय बिंदु है तो दो बाहय बिंदु से बिरित पर कितनी असपर्स रेखा खीची जा सकती है तो एक बिंदू से दो असपर्स रेखा खीची जा सकती है और फिर ये भी एक बिंदू है तो इसे भी आप लोग दो असपर्स रेखा खीची सकते हैं यानि दो बाहिय बिंदू से बिरित पर कितनी असपर्स रेखा खीची जा सकती है तो ये भी साथ में आपको याद रखना है तो उमीद करते हैं ये सभी प्रशन आपको काफ़ एची तरीके से समझ में आया होगा समझ में आ रहा है तो प्लीज आप लोग वीडियो को सुरू से लेके अंतक जरूर देखिएगा एक प्रशन ये भी रहेगा आप से 100% रहेगा बोर्ड एक्जान 2021 में एक प्रशन ये भी रहेगा तो इसे आपको ध्यान से समझना है कि इसका आपको क्या करना है बहुलग ग्यांत करना है बहुलक केसे निकलता है तो जो सन किया सबसे ज़्यादा बार आया होता है वहीइसका क्या होता है बहुलक होता है यहांविद करते हैं यह भी प्रशन आपको काफी अची तरीके से समझ में आया होगा आये देखते हैं अगला प्रशन है 18 numबर 18 नमबर प्रशने की एक असंभव घटना का परहिकता होता है काफी महत्पुर प्रशने यह भी Board Exam 2021 के लिए यहाँ पर आपको बताना है की असंभव घटना का परहिकता कितना होता है तो असंभव घटना का परहिकता कितना होता है और संभावघटना का पराहिक्ता 0 और संभावघटना का पराहिक्ता 1, तो यह आपको यहाँ पर याद होना चीए, दोनों ही प्रश्ण आपके board exam में पूछा जा सकता है, तो आपको बिल्कुल धियान से दोनों को यहाँ पर याद रखना है, यहाँ पेदी के 19 नमबर क्योंकि आपको सुनियक निकालना है यहां पर दीके माइनस दो है तो माइनस दो को बराबर के उधर भेज दीजे तो क्या हो जाएगा प्लस दो यानि एकस स्क्वार बराबर क्या हो जाएगा प्लस दो हो जाएगा अब यहां पर आपको एकस का मान निकालना है तो इधर एकस root 2 निकले गा, यानि यहाँ पर B वाला option यहाँ पर क्या हो जाएगा यहाँ पर इस थे हो जाएगा, एक minus में root 2 और एक क्या होगा, यहाँ पर बी option क्या हो जाएगा, तो उमीद करते हैं यह भी प्रशन आपको काफी इची तरीके से समझ में आया होगा आएे देखते हैं अगला प्रशन आ पर बीस नंबर बीस नंबर प्रशन की 9 से के square A-9 तेन स्कुएर A किसके बराबर है काफी महतपुद प्रशन है यहां पर देके प्रशन काफी महतपुद square a तो यह तीन ऐसे परशने जो board परिक्षा में बराबर repeat होते हैं तो इसे आपको काफी अची तरीके से समझना है इसमें हम आपको तीन परशने बताएंगे और तीनों के तीनों आपको समझ में आना चाहिए तो यहाँ पर देखिए पहला परशने आपको solve कर रहे हैं यहाँ देखिए 9 Seek square a माइनस यहाँ बोल रहा हूँ है कि इसका मान किसके बढाबर है यानी इसका मान कितना निकलेगा तो यहाँ अप लोग देख सकते हैं दोनों में 9 हैं तो 9 को आपको बाहर निकालना है तो यहाँ पर हो जाएगा Seek square a और माइनस यहाँ पर क्या हो जाएगा? 10 square A हो जाएगा तो C square A minus 10 square A कितना होता है तो यह एक formula होता है C square A minus 10 square A यह एक होता है तो यहाँ पे इसका मान कितना हो गया यहाँ पे 1 हो गया तो 9 में 1 से गुणा होगा तो कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा यानि यहाँ पे B option क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल ही सी हो जाएगा और एक प्रशनी ये भी पूछा जा सकता है यहाँ पे कोई भी आप से संख्या रख सकता है यहाँ पे 5 रख सकता है दो रख सकता है तीन रख सकता है कुछ भी रख सकता है बस इसे आप लोग एक पर समझ लीजेगा तो समझ में आ तो 8 में एक से गुणा करेंगे तो यह कितना हो जाएगा यहाँ पर 8 हो जाएगा तो इसका भी answer कितना हो जाएगा यहाँ पर 8 हो जाएगा तो इसे भी आपको याद रखना है और समझ के रखना है अब इसे भी देख लिजे यहाँ पर 7 है कोई भी यहाँ पर अंक रह सकता है तो यहां पर दी कि यहां भी साथ है यहां भी साथ है तो आपको साथ को common निकालना है और यहां पर आपको लिख देना है यहां पर कि कौसे के स्क्वाइर ए और माइनस क्या है यहां पर कौट स्क्वाइर है तो कौसे के स्क्वाइर ए और माइनस कौट स्क्वाइर ए कितना हो प्रशन आपको काफ़ी प्रशन आपको समझ में आया होगा तो आप लोग फिर से उस वीडियो को देख लिजेगा अगर आप लोग एक बार फिर से देख लेते हैं तो इसे यह जो 20 परशने हम आपको करवाए हैं काफी महातपुण महातपुण वो आपको 100% समझ में आ जाएगा यह हमारा गरांटी है और यहाँ पर आपके लिए है एक होमबर्क परशने इसका जवाव आपको कॉमेंट बॉक्स में देना है कि 625 में 5 का अधिकतम घात कितना होगा निकालिएगा और जितना भी आएगा आप हमें क्या कर दीजेगा कॉमेंट कर दीजेगा आपके कॉमेंट का यहाँ पर इंतजार रहेगा और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को दिल से लाइक किजेगा अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जुरूर सेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कीजिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके सांथ में बेल आइकन को ओल पे दवा लिजिएगा ताकि जब भी क्लास हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहें थैंक्यू फूर वाचिंग मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए मन लागे पढ़ाई किजिए टेक केर और बाए